इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Clobkare Cream स्टेरॉइड्स नामक दवाओं के समूह से संबंधित है। इसका इस्तेमाल डर्मेटाइटिस, एक्जिमा और एलर्जी जैसे विभिन्न त्वचा रोगों के इलाज के लिए किया जाता है। यह त्वचा की सूजन, लालिमा और खुजली को कम करके काम करता है और आगे जलन होने से रोकता है। Clobkare Cream बाहरी उपयोग के लिए है और इसका उपयोग केवल आपके डॉक्टर की सलाह के अनुसार करना चाहिए। दवा की एक पतली परत लगाने से पहले प्रभावित हिस्से को धोकर सुखा लें। अपनी आंखों, नाक या मुंह के संपर्क में लाने से बचें। अगर यह गलती से लग जाए तो इसे बहुत सारे पानी से धोएं। जब तक डॉक्टर सलाह न दे, इलाज वाले अंग को एयरटाइट ड्रेसिंग जैसी पट्टियों से कवर न करें। दवा का इस्तेमाल करने से त्वचा का पतला होना, जलन, लालिमा और लगाई गई जगह पर सूजन हो सकती है। ये अस्थायी होते हैं और आमतौर पर समय के साथ ठीक हो जाते हैं। हालांकि अगर वो बने रहते हैं या और खराब हो जाते हैं तो यह बात अपने डॉक्टर को बताएं। Clobkare Cream का उपयोग बच्चों के लिए नहीं करना चाहिए। गर्भवती और स्तनपान करने वाली माताओं को इस दवा का इस्तेमाल करने से पहले अपने डॉक्टरों से परामर्श करना चाहिए। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।